नमस्कार, क्राइम सस्पेंस न्यूज़ में आपका स्वागत है। मैं हूं कमर खान।
इस खबर के प्रायोजक हैं रुक्मणी सिटी, हमारा सपना घर हो अपना। Introducing next Rukmani City Jewar Tappal, residential accommodation for all modern urbanite. Project near by Greater Noida Jewar International Airport.
नजफगढ ज्वैलर शोरूम में हुई फायरिंग, पुलिस ने दो घंटे के भीतर झड़ौदा बस स्टैंड से आरोपी को देसी कट्टे सहित दबोचा। नजफगढ़ में ज्वेलरी शोरूम की दुकान में शाम के समय पौने पांच बजे के करीब शोरूम के शीशे को तोड़ते दुकान के बाहर से फायरिंग की गई। दरवाजे से एक राउंड फायरिंग करने के बाद आरोपी मौके से फरार हो गया। ज्वैलर शोरूम के मालिक गौरव उम्र तैंतीस साल जनकपुरी निवासी द्वारा पुलिस में लिखित शिकायत दर्ज करवाई गई। नजफगढ़ ए सी पी विजय सिंह के निर्देशानुसार थाना प्रभारी सुनील कुमार ने तुरंत कार्रवाई करते हुए मजबूत टीम का गठन किया, जिसमें सिपाही दीपक व रूपेंद्र कुमार ने मौके वारदात से सी सी टी वी फुटेज को खंगालते हुए आरोपी की पहचान करते हुए एक्शन लेते हुए दो घंटे के भीतर ही नजफगढ़ के झड़ौदा बस स्टैंड से आरोपी को देसी कट्टे सहित दबोच लिया। द्वारका डी सी पी एंटो अल्फोनस के अनुसार पकड़े गए आरोपी का नाम शक्ति उर्फ मनीष उम्र बाईस साल बाबा हरिदास एनक्लेव का रहने वाला है। आरोपी शक्ति पर पहले से स्नैचिंग, चोरी, आर्म्स एक्ट के तहत छह मामले बाबा हरिदास थाने में दर्ज हैं। पुलिस की कड़ी जांच प्रक्रिया दौरान आरोपी ने अपना जुर्म कबूलते बताया, जब वह सेंट्रल जेल तिहाड़ में बंद था तब उसकी मुलाकात राजू बसोदिया ग्रुप के मुख्य मुजरिम सचिन भांजा के साथ हुई थी और उसके कहने पर उसने जेल से बाहर आकर गौरव ज्वेलर्स के शोरूम पर फायरिंग की थी। थाना पुलिस हत्या की कोशिश व आर्म्स एक्ट के तहत मामला दर्ज कर आरोपी से गहन पूछताछ करने में जुटी है। नजफगढ़ पुलिस द्वारा मुस्तैदी दिखाते मुजरिम को दो घंटे के भीतर ही जेल की सलाखों के अंदर पहुंचाना अपने आप में काबिले तारीफ है। दिल्ली से संवाददाता अनीता गुलेरिया की रिपोर्ट।
दुकान था, वहाँ दुकान में एक शीशा के ऊपर एक आदमी फायरिंग करके भाग गया था। उसमें तुरंत हमारा पुलिस टीम पहुँच के उस जगह पे सी सी टी वी एनालाइज करके उसी पहचान में पहचान कर लेता है। ये इसका नाम है, उसका नाम है मनीष अलियास शक्ति। ये बाबा हरिदास नगर इलाका का रहने वाला है। ये बी सी भी है, बैड कैरेक्टर भी है। उसको पाँच छः केसेस है। इसको हमने इमीडिएटली तुरंत हमारा बीट बीट कांस्टेबल और वहाँ का क्रैक टीम ने तुरंत उनको गिरफ्तार कर लिया उन्हीं से। और जो वेपन था, फायर आर्म था, वो भी बरामद हो चुके हैं। पूछताछ चल रहा है। पूछताछ में ये पता चल रहा है ये दिक्कत तो ये पहले जैसे जेल में गया था, वहाँ कुछ लोगों से संबंध हो गया, उन्हीं के संबंध की वजह से इन्होंने ये वारदात किया था। अभी तफ्तीश आगे बढ़।
आप दीजिए सच का साथ, जुड़िए हमारे साथ, रखिए अपनी पैनी नजर। हम हैं क्राइम सस्पेंस। नमस्कार।